हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है संकल्प भारत के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। मैं परमवीर सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम बहुत ही फैंटास्टिक और फनी तरीके से जितने भी प्लांट हार्मोन है उन सभी को याद करने वाले हैं। यस, फैंटास्टिक और फनी तरीके से सारे के सारे प्लांट हार्मोन को आज हम कवर करने वाले हैं। तो बिना टाइम को वेस्ट किए हुए सीधे आते हैं टॉपिक पे। तो आज का जो टॉपिक है that is super trick. Yes, this is super, definitely this is super super trick to learn all plant hormones function. जितने भी प्लांट हार्मोन है उन सभी के हम फंक्शंस को भी याद कर लेंगे, जरूर याद कर लेंगे। अगर हम प्लांट हार्मोन की बात करें तो प्लांट हार्मोन को हम क्या बोलते हैं? Plant growth regulator. याद करो रेगुलेटर वर्ड आपने बचपन में कब सुना है? यस, याद करो आपकी मम्मी बोलती थी कि जाके चेक करके आओ गैस का रेगुलेटर बंद है ना, याद है आपको? राइट। तो रेगुलेटर का काम क्या गैस को चालू करने का होता है? नहीं, चालू करने का भी है और उसको बंद करने का भी है। इसीलिए प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर होते हैं वो ऑन भी कराते हैं, प्रमोटर भी होते हैं और वो इनहिबिटर भी होते हैं। इसीलिए आप देखेंगे कि जो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है, प्लांट हार्मोन है, वो प्लांट ग्रोथ प्रमोटर भी है और वो प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर भी है। अच्छा, प्लांट ग्रोथ प्रमोटर से मतलब क्या है कि वो हार्मोन जो सेल डिवीजन करवाए, राइट, सेल इनलार्जमेंट कराए, फ्लावरिंग कराए, फ्रूटिंग कराए या सीड का फॉर्मेशन कराए, ये क्या करा रहा है? प्रमोट करवा रहे हैं। So these are plant growth promoter. और इसकी कैटेगरी में कौन कौन है? ऑक्सिन, जिब्रेलिन और साइटोकाइनिन। ये तीनों कहां पे आएंगे? प्लांट ग्रोथ प्रमोटर में। और दूसरी तरफ इनहिबिटर भी है। इनहिबिटर की बात करें तो एब्सिसिक एसिड एंड इथाइलिन। अच्छा, इनहिबिट में कौन कौन से रोल आएंगे बेटा? उसमें आएगा डोरमेंसी और एब्सिसन। डोरमेंसी क्या होता है कि एक लंबे समय तक बीजों को अंकुरित न होने देना। जैसे जब गेहूं का बीज बन के आता है तो हम क्या करते हैं, उसको थोड़े समय के लिए रख देते हैं, साल भर के लिए रख देते हैं, जो कि अपने डोरमेंसी पीरियड में चला जाता है, वो जर्मिनेट नहीं हो पाता, मतलब उसको जर्मिनेट नहीं होने दिया जा रहा, उसको इनहिबिट करके रखा जा रहा है। This is dormancy. चलिए समय को ज्यादा व्यर्थ न करते हुए सीधे आते हैं मुद्दे की बात पे। अब हम बात करेंगे ऑक्सिन्स के फंक्शन की। यस दोस्तों, यस, अब आप याद करने वाले हो कि किस तरीके से हम ऑक्सिन के सारे फंक्शंस को याद करेंगे। तो बेटा दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका है स्टोरी वाइज। मैं आपको एक बहुत प्यारी सी स्टोरी समझाऊंगा, आपको उस स्टोरी में सारी चीजें याद हो जाएंगी। चलिए शुरुआत करते हैं स्टोरी की। एक पर्सन है जिसका नाम है मिस्टर ऑक्सिन, जो कि एक बहुत ही ऑनेस्ट पर्सन है, ईमानदार आदमी है। वो क्या सोचता है? वो सोचता है कि मेरा खुद का एक गार्डन होना चाहिए। तो वो क्या करता है, एक पाइनएप्पल के बगीचे से जाके एक स्टेम को तोड़ के ले आता है और अपने घर में लाके, घर में लाके क्या करता है, अपने घर में लाके बगीचे में उस पाइनएप्पल की स्टेम को लगा देता है। जब वो स्टेम को लगाता है तो उसमें रूटिंग भी होती है, उस पे ऊपर फ्लावर भी आते हैं, राइट, उस पे क्या होता है, फ्लावर भी आते हैं, फ्लावरिंग भी होती है। फिर क्या वो करता है, वो क्योंकि ईमानदार आदमी है, राइट, बहुत ही सज्जन व्यक्ति है, वो उस पर्टिकुलर प्लांट की बहुत देखभाल करता है।
ठीक है, वो क्या करेगा, जो नई पत्तियां आ रही हैं उनकी बहुत सही से टेक केयर करेगा और जो पुरानी पत्ती आ रही है उनको नीचे से हटा देगा, राइट। उसने क्या किया, नीचे से पुरानी पत्तियों को हटा दिया। वो देखता है कि उसका जो पाइनएप्पल का प्लांट है वो बहुत तेजी से ऊपर की तरफ बढ़ता चला जा रहा है, उसकी जो एपिकल जो टिप है, एपिकल टिप बहुत तेजी से ग्रो करती चली जा रही है, राइट। अब उसके गार्डन में एक समय पे क्या होता है, खूब सारे पाइनएप्पल लग जाते हैं। अब आप आगे देखेंगे, वो सोचता है कि सिर्फ पाइनएप्पल नहीं, मैं ऐसा करता हूं कुछ और भी प्लांट ग्रो कराता हूं उसमें। तो वो क्या करता है, सीडलेस टोमेटो को यहाँ पे ऐड करता है। वो क्या करता है, सीडलेस टोमेटो को भी यहाँ पे ग्रो करवाता है, राइट। वो यहाँ पे कुछ सीडलेस टोमेटो को भी ग्रो करवाता है। और जब वो सीडलेस टोमेटो को ग्रो कराता है तो देखता है कि उसके साथ साथ कुछ घास फूस भी उग के आ गई, राइट। उसके साथ क्या हुआ, कुछ घास फूस भी उग के आ गई। तो वो क्या करता है, उनको हटाने के लिए हर्बिसाइड को यूज करता है। हर्बिसाइड क्या करते हैं, पूरी की पूरी घास फूस को वहां से साफ कर देते हैं। उसके बाद वो देखता है कि उसके जो टमाटर हैं, उसके जो पाइनएप्पल हैं, अभी भी थोड़ा और ग्रो कर सकते हैं, तो वो मार्केट से लेके आता है एक जालिम लोशन, और वो उसको जब लगाता है उस अपनी फसल में तो सेल और तेजी से ग्रो करते हैं। ठीक है, स्टोरी समझ में आई। एक पर्सन ऑक्सीजन जो एक सज्जन इंसान है, बहुत ही ऑनेस्ट पर्सन है, वो एक पाइनएप्पल का पेड़ लेके आता है, उसमें से रूटिंग होती है, फ्लावरिंग होती है, उसकी बहुत अच्छे से टेक केयर करता है, उसकी एपिकल ग्रोथ होती है। उसके बाद वो टोमेटो के प्लांट, सीडलेस टोमेटो को भी लगा देता है, उसके साथ साथ कुछ घास फूस भी उगाती है, उनको हटाने के लिए हर्बिसाइड यूज करता है, और फाइनली उसमें लगाता है जाइलिम लोशन, जिससे होती है क्या, उसकी खूब सारी सेल डिवीजन। अब जरा इस स्टोरी को हम अप्लाई करते हैं इनके फंक्शंस के ऊपर, बिल्कुल मजेदार तरीके से आपको याद हो जाएगा। अगर इस स्टोरी से ना याद हो तो आपके लिए एक और ऑप्शन है, डोंट वरी, हर तरीके से मैं आपको याद करा दूंगा। तो देखो जरा स्टोरी में अगर हम जाके तो देखेंगे आप कि ये इनिशिएट कराता है रूटिंग को इन स्टेम कटिंग। जो वो स्टेम कट करके लेके आया था उसमें क्या हो रही थी, रूटिंग हो रही थी, यस रूटिंग हो रही थी। ये और क्या कर रहा है भाई, ये और कर रहा है कि ऑक्सिन फ्लावरिंग को भी प्रमोट कर रहा है पाइनएप्पल में। याद करो उसमें फ्लावर भी निकले थे, रूट भी निकली थी, राइट। उसने बहुत अच्छे से ध्यान रखा था prevent fruit and leaf falling in early stage. Early time में ऑक्सिन ने बहुत अच्छे से उसका ध्यान रखा कि कोई पत्ती खराब ना हो, मगर जब वो बूढ़ी हो जा रही थी पत्तियां तो उनको ओल्डर लीव्स को हटा भी दे रहा था, राइट। फिर उसने क्या देखा था, उसके पौधे में खूब तरीके से अच्छे तरीके से एपिकल जो बर्ड है वो अच्छे से ग्रो कर रही थी, जिसको हम क्या बोलते हैं, apical dominancy. Apical dominancy auxin करवाता है। देखो ये ऑक्सिन की ही बातें हो रही हैं। देन याद करो उसने क्या सोचा, उसने सोचा कि पार्थेनोकार्पी मतलब सीडलेस जो फ्रूट होते हैं टमाटो को, टमाटो का सीडलेस फ्रूट उसने ग्रो कराया था, तो पार्थेनोकार्पी कराता है एक इसमें टोमेटो के प्लांट में। उसके बाद उसने याद करो क्या हुआ था, उसकी उसके उस गार्डन में कई सारे घास फूस भी उग के आ गए थे, तो उसने हर्बिसाइड यूज किए, हर्बिसाइड जो किल करते हैं डाइकॉट वीड्स को, और इसमें हमारा ऑक्सिन टू फोर डी ही काम करता है, राइट। फाइनली उसने क्या किया, जाइलम लोशन लगाया था, याद करो जाइलम डिफ्रेंसिएशन कराया, और फाइनली उसमें क्या हो रही थी, और बहुत ज्यादा सेल डिवीजन भी हो रही थी। इज इट क्लियर? तो ये तरीका था स्टोरी से याद करने का। अब चलो एक शॉर्ट ट्रिक पे भी ले चलता हूं। अगर आपको स्टोरी वैसे तो समझ में आई गई होगी, सेट हो गया होगा माइंड में, बट फिर भी मैं एक एक्स्ट्रा हेल्प के लिए आपको और एक ट्रिक प्रोवाइड करता हूं। बहुत ही प्यारी सी ट्रिक है। ट्रिक देखो, happy H A double P Y happy P C R, P C R. Trick क्या है? Happy P C R. Happy देखो ये कैसे काम करता है ऑक्सिन, हर्बिसाइड, ए से एपिकल डोमिनेंसी, पी से पार्थेनोकार्पी, पी से prevent leaf and fruit fall. Happy में वाई जाइलम का हम यूज कर रहे हैं तो xylem differentiation, promote flowering, cell division and rooting. Is it clear? तो ये हुई ना, देखो मैंने स्टोरी से भी याद करा दिया आपको, शॉर्ट ट्रिक से भी याद करा दी, कोई भी चीज आपकी छूटेगी नहीं। और आप एनसीईआरटी खोल के देख लीजिए, एक एक एग्जाम्पल यहाँ पे कवर हुआ है। Got it? बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला अब हम बात करेंगे जिब्रेलिन के बारे में। यस, जैसे हमने बात किया था कि भाई ऑक्सिन एक सज्जन इंसान था, ये जो हमारे मिस्टर जिब्रेलिन है ये एक एंटरप्रेन्योर है। क्या है भाई? एंटरप्रेन्योर है ना। आपने आजकल बहुत ही वर्ड सुना होगा कि भाई क्या है आजकल नए नए बिजनेसमैन क्रिएट हो रहे हैं, तो ये भी एक बिजनेसमैन काइंड ऑफ था और इसने सोचा कि मैं ओपन करूंगा अपनी खुद की ब्रूइंग इंडस्ट्री, है ना। क्या बियर बनाने की, या फिर जो हम हिंदी में क्या बोलते हैं दारू, दारू बनाने की अपनी खुद की ब्रूइंग फैक्ट्री खोलूंगा, राइट। ठीक है, एंटरप्रेन्योर है, बिजनेसमैन पर्सन है, तो इसने क्या किया, एक ब्रूइंग इंडस्ट्री खोल खोलने का सोचा और उसने वहां पे दो पर्सन रखे, एक का नाम था मालती और एक का नाम था बाल्टी, है ना। मालती और बाल्टी नाम की दो इसने क्या की, दो पर्सन रख लिए। इसमें मालती बहुत एक्टिव थी, बहुत स्पीड अपनी काम करती थी, जबकि बाल्टी को दिया गया था गोभी छीलने का काम। क्या दिया गया था? गोभी छीलने का काम। ओके, स्टोरी शुरू हो चुकी है बच्चों। अगर आप आगे देखें तो इन्होंने जो अपनी ब्रूइंग इंडस्ट्री खोली थी तो इसमें उन्होंने क्या किया, खूब सारे अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट जो होते हैं उनकी बियर को बनाना स्टार्ट किया। इन्होंने कौन कौन लिए? इन्होंने लिए एप्पल, वो एप्पल जो एकदम तंदुरुस्त है, इलोंगेटेड है, फुली प्रॉपर शेप है जिनका। इन्होंने लिए ग्रेप की स्टॉल, वो ग्रेप की स्टॉल जो बहुत लंबी लंबी है, छोटी वाली नहीं, बढ़िया वाले अंगूर, लंबी लंबी वाइन्स वाले अंगूर लिए। और इन्होंने वो गन्ने लिए, गन्ने भी इसमें यूज किए, वो गन्ने लिए जो खूब ज्यादा क्या है, प्रोडक्टिव है, खूब ज्यादा लंबे लंबे गन्ने हैं, राइट। भाई एंटरप्रेन्योर है, स्टार्टिंग में तो पूरा उत्साह रहता है कि जो भी करेंगे अच्छे से करेंगे, वही वाला सीन यहाँ पे बच्चों, राइट। तो इन्होंने अपनी ब्रूइंग इंडस्ट्री स्टार्ट कर दी और लकीली वो बढ़िया से चलने भी लगी, राइट। फिर उन्होंने सोचा वाह अपनी कंपनी तो बहुत मस्त चल रही है, ऐसा करते हैं कुछ कोनिफर के जो सीड होते हैं ना उनको भी अपनी इसमें ऐड करते हैं, राइट। अपनी ब्रूइंग इंडस्ट्री में क्या करते हैं कि कोनिफर के सीड को भी यूज करते हैं। इसीलिए उन्होंने क्या किया, अपनी ब्रूइंग इंडस्ट्री के सामने उनके कोनिफर लगे हुए थे, उन पे जब जिब्रेलिन ने काम किया तो उसने क्या देखा, अर्ली टाइम में ही उस कोनिफर के प्लांट पे खूब सारे सीड लगने लग गए, क्योंकि भाई वो एंटरप्रेन्योर है, बहुत जल्दी जल्दी काम करना चाहता है। तो उसने क्या किया, कोनिफर पे ध्यान दिया तो देखा कि उसने कोनिफर पे जल्दी जल्दी सीडिंग लगाना स्टार्ट कर दिया, राइट। तो इसकी कंपनी के बाहर देखो यहाँ पे कोनिफर भी लगे हुए हैं। और इसने एक बात स्टार्टिंग में जो सोची थी कि एक भी बूढ़ा आदमी काम नहीं करेगा, वहां पे जितने भी लोग होंगे वो सारे के सारे क्या होंगे, जवान होंगे। अगर बूढ़े भी होंगे तो उनको टॉनिक पिला पिला के जवान कर देगा, तो उनकी सेनेसेंस को, उनकी एजिंग को क्या कर देगा, वो डिले कर देगा। यहां पे होती है स्टोरी कंप्लीट। और आगे हम आते हैं इसके कंटेंट पे कि क्या ये जिब्रेलिन कहना चाहता है। देखो जिब्रेलिन इसके यहाँ कौन काम करता था? माल्टी। तो और वो बहुत तेजी से काम करती थी, speed up malting in brewing industry. Brewing industry में उसमें क्या है, माल्टिंग क्या हो रही है, बहुत तेजी से हो रही है। आगे देखो, balting, balting in cabbage and rosette habit plant. और बाल्टी को काम क्या दिया गया था? गोभी छीलने का। तो बाल्टिंग किसमें हो रही है? कैबेज में। या कैबेज आप देखोगे तो रोजेट होते हैं, पत्ता गोभी अगर आप देखो तो चारों तरफ से क्या देखोगे, रोजेट कलर दिखेगा। तो जो रोजेट हैबिट के प्लांट होते हैं उसमें क्या होती है, बाल्टिंग, राइट। और ये जिब्रेलिन क्या करता है, इंक्रीज करता है लेंथ इन एक्सिस। एक्सिस में किसकी, देखो उसके यहाँ क्या क्या यूज होता है, शुगर केन, शुगर केन की भी ग्रोथ को बढ़ाएगा। Increase length of grape stalk, जो अंगूर की बेल है उसका भी साइज बढ़ाएगा। Improve seed habit of apple, apple की सीड हैबिट और उसके शेप को, शेप को इंप्रूव करेगा, उसको इनलार्ज कर देगा, राइट। और फिर उसने बाद में क्या सोचा था कि भाई कोनिफर के सीड को भी यूज करूंगा। उसने उसमें क्या करा दी थी, अर्ली सीडिंग करा दी थी। तो early seed production in conifer, conifer में उसने क्या करा दिया, अर्ली सीड प्रोडक्शन करा दिया। और उसने क्या बोला था कि कोई भी बूढ़ा आदमी काम नहीं करेगा। उसने क्या किया, तो सबकी सेनेसेंस को डिले करवा दिया। Is it clear? आया समझ में? सारे के सारे फंक्शन हो गए। आप एनसीईआरटी ओपन करके देखो, लाइन टू लाइन चीजें क्लियर हो रही होंगी। अगर इससे भी सेटिस्फाई नहीं हो, वैसे तो माइंड में इमेज बनी गई होगी, still I have one more trick for you. एक और ट्रिक है आपके लिए। ट्रिक क्या है? I M A B C D, I M A B C D. देखो I L का, आई का एम का मतलब क्या है कि इंक्रीज करता है जिब्रेलिन लेंथ किस किस में, ग्रेप्स में, एप्पल में, शुगर केन में। एम अ का मतलब हो गया माल्टिंग, ये क्या कराता है माल्टिंग, बी से बाल्टिंग और सी से कोनिफर में अर्ली सीडिंग कराता है और डी से डिले सेनेसेंस। तो ये भी एक तरीका है कि जो की वाले पॉइंट है वो मैंने साइड में विद ट्रिक आपको समझा दिए। स्टोरी भी माइंड में क्लियर हुई और हमने एक छोटी सी ट्रिक भी साइड में की, कोई भी चीज आपकी छूटेगी नहीं, सारी चीजें होंगी कवर। बढ़ते हैं आगे की तरफ और अब हम बात करेंगे एक जिम के हैंडसम हंक की। यस, इसको क्या बोलते हैं हम, साइटोकाइनिन, जो एक हैंडसम हंक है। क्यों भाई, ये है जिम पर्सन, ये है फिट पर्सन, ये अपने आप को रखता है तो चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त आपके सर की तरह, right. So he is mister cytokinin. देखो इसकी स्टोरी भी बहुत मजेदार है। ये क्या करता है भाई, ये नए नए आइडियाज लेके आता है, नई नई चीजों को इनोवेट कराता है, राइट। क्या करता है, नई नई चीजों को इनोवेट कराता है, राइट। और ये बंदूक अपने पास जरूर रखता है, कोई भी दिखा तो शूट, कोई भी दिखा तो शूट, है ना। अपनी पर्सनैलिटी में कोई कमी नहीं रखता, ठीक है, शूटिंग की तरह भी काम करता है, राइट। और इसने क्या सोचा था कि अगर मैं इतना हैंडसम हूं तो किसी पे दादागिरी तो चलने नहीं दूंगा, राइट। तो ये पहले ही एकदम क्लियर कट है, इसका माइंड सेट है कि I will make you healthy, सबको हेल्दी बना के रखूंगा और किसी की दादागिरी नहीं चलने दूंगा। क्या कर बोला इसने कि दादागिरी चलने नहीं दूंगा किसी की। और सेनेसेंस को तो भाई ये डिले करेगा ही, क्योंकि भाई हैंडसम है, हैंडसम रखेगा और सबको हेल्दी रखेगा, तो किसी को बूढ़ा तो होने देगा नहीं, ठीक है। कुछ ऐसी स्टोरी है मिस्टर हैंडसम हंक साइटोकाइनिन की। चलिए जरा देख लेते हैं कि ये क्या कराता है। एपिड सेल डिवीजन कराता है रूट एपिक्स में, राइट, और डेवलपिंग शूट में, एंड यंग फ्रूट्स में, जहां पे भी शूट वर्ड आएगा, शूट से रिलेटेड आप जब भी बात हो तो साइटोकाइनिन पे जा सकते हैं। साइटो मतलब सेल और काइनिन का मतलब भी डिवीजन से निकल के आता है कि ये सेल डिवीजन को ही प्रमोट कर देता है। मैंने बोला था कि ये नई नई चीजों में विश्वास रखता है, नई चीज बनाने में। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, प्रोड्यूस न्यू लीफ, ये नई नई लीव्स बनाने में इन्वॉल्व होता है, right. Chloroplast in leaf, leaves के अंदर क्लोरोप्लास्ट भी बनवाता है, नई नई चीजों को प्रमोट करने में जुड़ा रहता है। लेटरल शूट ग्रोथ, देखो शूट ग्रोथ करा रहा है या एडवेंटिशियस शूट ग्रोथ, बोला था ना बंदूक रखता है शूट कर देता है, राइट। तो ये क्या करेगा भाई, ये लेटरल शूट ग्रोथ को भी करवाएगा और एडवेंटिशियस शूट ग्रोथ को भी करवाएगा। क्लियर है? आगे देखो, और मैंने क्या बताया था कि बोला इसने कि किसी की दादागिरी नहीं चलेगी, ओवरकम एपिकल डोमिनेंसी, याद करो एपिकल डोमिनेंसी ऑक्सिन करवा रहा था, ये उसको हटा देगा। मैं हैंडसम अंकू, मेरे सामने किसी की नहीं चलेगी, राइट। तो मैं किसी की दादागिरी बर्दाश्त नहीं करने दूंगा। और बाद में तो हमने मेंशन किया ही है कि ये सेनेसेंस को डिले करता है, कैसे प्रमोट करता है न्यूट्रिएंट मेटाबॉलिज्म को। तो ये विद स्टोरी आपने समझ लिया, ऑल अबाउट मिस्टर साइटोकाइनिन। चलिए जरा इसको हम एक शॉर्ट ट्रिक के थ्रू भी समझ लेते हैं। मैंने आपको स्टोरी के साथ साथ एक शॉर्ट ट्रिक भी प्रोवाइड की हुई है कि जिससे आप इजीली समझ जाओ कि हाँ चीजें कैसे जा रही है। देखो ये बहुत सिंपल सी ट्रिक है, पीसीओडी। ये पीसीओडी एक डिसीज कंडीशन भी होती है, प्रॉब्लमेटिक मेडिकल इशू भी होता है। आप फुल फॉर्म बताइएगा नीचे कमेंट सेक्शन में, जितने बच्चों के कमेंट सेक्शन में कमेंट आएंगे और वो भी ये बात करते हुए कि पीसीओडी क्या है, मैं मान जाऊंगा कि आप लोगों को ये सेशन बहुत प्यारा लगा है और आप लोगों ने इसको सपोर्ट भी किया है, राइट। अगर आप पीसीओडी को आंसर करते हो, definitely I will also answer you. मैं भी आपके पर्सनल उस कमेंट को मेंशन करूंगा, उस पर दिल प्यारा सा भी बना दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। चलिए जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। पीसीओडी बोले तो यहाँ पे पीसीओडी का जो मीनिंग निकल के आ रहा है, आपको समझाना है कि ये फुल फॉर्म क्या होगी इसकी, बट यहाँ पे पी से प्रोडक्शन ऑफ न्यू लीफ, यहाँ पे न्यू लीफ बनेगी और क्लोरोप्लास्ट बनेगा लीफ के अंदर। सी से सेल डिवीजन, ओ से ओवरकम एपिकल डोमिनेंस और डी से डिले सेनेसेंस। ये इसके की फीचर भी हो गए, पीसीओडी साइटोकाइनिन डन। अब बात आएगी सबसे इंपॉर्टेंट एक कहीं ना कहीं फिलोसफर की, जिसने कई सारे एक्सपेरिमेंट किए और खूब सारे प्लांट को प्रोड्यूस कराया। अब एक नई स्टोरी आपके सामने आने वाली है फॉर इथाइलिन। यस, ये ऐसी वैसी स्टोरी नहीं है, ये एक बहुत बड़े कह सकते हो एक रियल प्लांट के बॉटनिस्ट की कहानी है जो मतलब अपनी लाइफ में नए नए एक्सपेरिमेंट करने पे बिलीव करता है। चलिए पढ़ते हैं और समझते हैं स्टोरी ऑफ मिस्टर इथाइलिन। देखो इथाइलिन एक बहुत ही विजनरी पर्सन था, उसने नई नई चीज़ें इनोवेट करने में बहुत मजा आता था और वो भी प्लांट से रिलेटेड। इसने क्या किया, इसने स्टार्टिंग में कुछ सीड लिए और उनको जब उसने ज़मीन में बोया तो उसने देखा कि जो उसके सीड थे वो जब उनसे कल, वो स्टेम निकली तो वो ऐसे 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 ऐसे, मतलब ये ज़मीन की सतह है तो यहाँ से जो प्लांट निकला वो ऐसे हॉरिजॉन्टली ग्रो कर रहा है। पहली बात जो उसने ऑब्जर्व की, अरे वाह, उसने देखा ये तो कुछ कमाल की बात है, ठीक है चलो देखते हैं और क्या क्या होता है। उसने देखा कि उसकी जो स्टेम बन रही है वो ऐसी पतली नहीं है, वो मोटी स्टेम है।
और उस स्टेम के एंड पे आके एक क्या बन गया, हुक सा बन गया, डाइकॉट हुक सा बन गया, राइट। और फिर बाद में उसने ऑब्जर्व किया, उस पर पत्तियां भी लगी, फिर पत्तियां झड़ भी गई, उस पर उसने देखा कि राइपन पके हुए फ्रूट, फ्रूट भी लगे, राइट। अभी ये बस एक एक्सपेरिमेंट कर रहा है, इसके बाद तो उसने खूब पौधे उगाए, खूब पौधे उगाए, अभी बताता हूँ उसके बारे में, राइट। तो उसने जो पहला एक्सपेरिमेंट किया, उसने उसमें क्या देखा कि जब उसने अपना एक बीज बोया तो उसने देखा कि वो बीज जमीन की सतह से हॉरिजॉन्टली चल रहा था, राइट, और उसकी स्टेम काफी मोटी थी और आगे जाके उसमें हुक भी डेवलप हो गया। उसमें क्या हुआ, हुक डेवलप हुआ, उस पर जो फ्रूट लगे वो बहुत जल्दी जल्दी पक रहे थे, राइपन फ्रूट हो रहे थे। और बाद में उसने क्या देखा कि पत्तियां जो लगी हुई थी वो बूढ़ी हुई और वो पत्तियां भी नीचे गिर गई। तो ये उसका पहला एक्सपेरिमेंट था जो उसने अपनी चीजों को समझने के लिए यूज किया था, राइट। इसके बाद तो उसने खूब सारे प्लांट को उगाया, ठीक है। ये उसका पहला एक्सपेरिमेंट था। वो सोचता था कि मैं तो अच्छा इंसान हूँ, कुछ बढ़िया सा करके जाता हूँ लोगों के लिए, राइट। तो ये थी कहानी। और इससे इंस्पायर एक और पर्सन हुआ था, इस मिस्टर इथाइलिन से भी इंस्पायर एक और पर्सन हुआ था जो फिर इथाइलिन की तरह ही, इथाइलिन के दिखाए हुए रास्ते पे ही चलने लग गया था, ठीक है। समझते हैं अभी इसके बारे में। तो यहाँ पे आपकी कुछ ये स्टार्टिंग के जो पॉइंट्स है वो काफी क्लियर हो जाएंगे। देखो, हॉरिजॉन्टल इथाइलिन क्या करा रहा है, हॉरिजॉन्टल ग्रोथ करा रहा है सीडलिंग में, एक्सिस उनकी बहुत मोटी हो जाएगी, सॉइलिंग ऑफ एक्सिस। यहाँ पे देखो एपिकल हुक भी बन रहा है, apical hook in dicot seedling. और ये क्या करा रहे हैं, देखो पत्तियां क्या हो रही है, एब्सेशन भी हो रहा है, झड़ भी रही है, उनकी एजिंग भी हो रही है, प्लस यहाँ पे फ्रूट उसके राइपन भी हो रहे हैं। और इसको हम रेस्पिरेटरी क्लाइमेट्रिक भी बोलते हैं। आपकी एक एक लाइन एनसीईआरटी की कवर होगी, यहाँ तक चीजें हो गई कवर इसके पहले एक्सपेरिमेंट में। जब उसको मजा आने लग गया प्लांट को ग्रो कराने में, उसने खूब सारे प्लांट ग्रो कराए। उसने क्या कराया, सबसे पहले एक पीनट को ग्रो कराया, राइट। और जब उसने पीनट को ग्रो कराया तो उसने देखा उसकी पीनट में जो सीड डॉर्मेंसी थी और जो बड डॉर्मेंसी थी वो खत्म हो गई, तुरंत उगने लग गया। यस, इथाइलिन ने जब उसको ग्रो कराया तो उसकी सीड डॉर्मेंसी और उसकी बड डॉर्मेंसी वो भी ब्रेक हुई और बहुत प्यार से जो पीनट थी, पीनट थी उसमें जर्मिनेशन बहुत प्यार से हो गया। उसके बाद उसने क्या कराया, आलू भी ग्रो कराया, आलू में भी तुरंत तुरंत स्प्राउटिंग होने लग गई। उसके बाद उसने क्या कराया, उसने उसके बाद चावल को ग्रो कराया, चावल की भी खूब लंबी लंबी हाइट हुई और चावल की तो जो जड़ निकली उनमें रूट हेयर भी थे, देख रहे हो। इसने क्या कराया, ये समझ गया कि कैसे प्लांट ग्रो करते हैं। फिर उसने खूब सारे प्लांट ग्रो करा करा के देखे। फिर उसके बाद तो इसने पाइनएप्पल और मैंगो भी ग्रो कराए और पाइनएप्पल और मैंगो पे तो भाई फ्लावर भी निकले और फ्रूट भी निकले। कितने सारे एक्सपेरिमेंट उसने किए, राइट। और सबका उसने देखा कि भाई इतना अच्छा अच्छा रिजल्ट आ रहा है, वाओ। इन सारी चीज से इंस्पायर होके एक और पर्सन जिसका नाम था एथेफोन, उसने भी कहा भाई मैं अब तेरे को फॉलो करूंगा। उसने क्या कहा, भाई मैं भी अब तेरे को फॉलो करूंगा। तो ये थी पूरी story. Don't worry, with trick भी मैं आपको साइड में लिखी हुई है, वो समझाऊंगा ही समझाऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इस स्टोरी के एक्सप्लेनेशन पार्ट को। तो देखो यहाँ पे ये क्या करता है, हॉरिजॉन्टल ग्रोथ कराता है सीडलिंग में, सॉइलिंग ऑफ एक्सिस, एक्सिस की सॉइलिंग कराता है, एपिकल हुक बनवाता है डाइकॉट सीडलिंग में, यहाँ पे आपने पढ़ा है डाइकॉट सीडलिंग में एपिकल हुक बनवा रहा है, सेनेसेंस एंड एब्सेशन भी करा रहा है, पत्तियां भी झड़ रही है यहाँ पे, वो बूढ़ी भी हो रही है, राइपन फ्रूट की राइपनिंग भी करा रहा है, देखो फ्रूट पक लग रहे थे तो उस पर पक भी जा रहे थे, राइट, जिसको हम रेस्पिरेटरी क्लाइमेट्रिक भी बोल रहे थे। ये उसके पहले एक्सपेरिमेंट में अर्ली लाइफ में हमने ये इवेंट देखे थे। फिर उसने क्या किया, उसने जब मूंगफली गाई तो देखो उसमें सीड और बड डोरमेंसी दोनों खत्म हो गई और वो सीड, वो पीनट जो थी इजीली ग्रो हुई, है ना, germination in peanut seeds, peanut के सीड में इजीली जर्मिनेशन हुआ। उसने जब आलू उगाए तो स्प्राउटिंग इन पोटैटो ट्यूबर, आलू में भी तुरंत तुरंत वो स्प्राउटिंग होने लग गई, राइट। यहाँ पे क्या हुआ, rapid internode elongation in deep water rice plant, जो राइस के प्लांट थे जो डीप वाटर में थे उनमें देखो खूब सारी क्या हुई, ब्रांचिंग होने लग गई, उसमें खूब सारी रूटिंग हुई और रूट हेयर भी डेवलप हुई। यहाँ पे क्या हुए, रूट हेयर भी डेवलप हुए, राइट। आप क्या देख रहे हो, ये देखो promote root growth and root hair. इसी राइस के प्लांट में क्या हुआ, रैपिड इंटरनोड इलोंगेशन हुआ, जिससे वो राइस के प्लांट बहुत ऊपर तक ग्रो हुए। मैंने बताया कि राइस के प्लांट उसके खूब ज्यादा ग्रो हुए थे, साथ के साथ उसमें जड़ भी निकली और जड़ों में रूट हेयर भी निकले थे, राइट। कितना प्यारे एक्सपेरिमेंट किए थे। फाइनली उसने फ्लावरिंग को भी इनिशिएट कराया। याद करो पाइनएप्पल और मैंगो में, पाइनएप्पल और मैंगो में उसने क्या देखा कि फ्रूट भी बन रहे हैं, फल भी बन रहे हैं, इनमें सिंक्रोनस मिल रहा है। क्या कंडीशन मिल रही है, सिंक्रोनस फ्रूट सेट इन मिल रही है यहाँ पे condition, right. Synchronous fruit set in pineapple, मतलब फ्लावरिंग भी हो रही है उसके साथ साथ फल भी लग रहे हैं, दोनों से कंडीशन सिंक्रोनस कंडीशन थी। ये सारी चीजें देख के, इतना अच्छा काम देख के मिस्टर एथाइलिन का, उसको किसने फॉलो, इसको किसने और फॉलो किया, मिस्टर एथेफॉन ने। और एथेफॉन भी वही सारे काम करने लग गया मोस्टली जो मिस्टर एथाइलिन करते थे। क्लियर है, आई स्टोरी समझ में? चलो इसके शॉर्ट ट्रिक वाले पार्ट पे भी आ जाते हैं। शॉर्ट ट्रिक है आपकी एफबीआई, याद है आपको, है ना, एफबीआई है ना, एक एजेंसी है एफबीआई, सबास साहस, एफबीआई साहस, क्या ट्रिक है, एफबीआई साहस, बहुत ही साहसी टीम है वो, है ना, FBI S A H A S साहस। तो देखो एफबीआई का मतलब फ्रूट राइपनिंग, बी मतलब break seedling and bud dormancy, I मतलब इनिशिएट फ्लावरिंग, साहस S A H A S senescence, abscission, horizontal growth, apical hook and soiling. तो ये शॉर्ट ट्रिक भी है जिससे आप इजीली याद कर सकते हो। मैं तो कहूंगा पहले स्टोरी को याद रखो, स्टोरी आपके माइंड में एक पूरी इमेज क्रिएट कर देगी, उसके साथ साथ ट्रिक को भी याद कर लो, जिसको इजीली डायरेक्टली ट्रिक याद करनी है वो ये भी कर सकते हैं। इसीलिए तो मैंने बोला था कि ये ट्रिक नहीं है, सुपर ट्रिक, आपको हर चीज मिल जाएगी यहाँ पे। अगर आपने पूरी in the end till end देखी है तो मैं गारंटी देता हूं आपको मैक्सिमम चीजें तो याद ही रहेंगी और इस स्टोरी से आप चीजें एग्जाम में भी नहीं भूलोगे, आप रिलेट कर पाओगे। चलिए अब हम आते हैं फाइनली, मैंने बोला था ना फंटास्टिक और फनी, फनी वाला पार्ट अभी मिसिंग था तो आ गया आपका फनी पार्ट। लास्ट पार्ट में अब हम बात करेंगे मिस्टर एब्सिसिक एसिड की। किसकी बात करेंगे? मिस्टर एब्सिसिक एसिड की। अच्छा ये कहानी एक बच्चे की, जो क्या करता है, रात में मूवी देखने चला जाता है। क्या करता है, रात में अक्षय कुमार की मूवी देखने चला जाता है। क्या करने चला जाता है, अक्षय कुमार की मूवी देखने चला जाता है। इस बात से उसके पापा हो जाते हैं नाराज और वो गेट बंद करके घर का सो जाते हैं अंदर। अब वो अपने दोस्तों से कहता है अब्बा नहीं मानेंगे, वो नहीं खोलेंगे गेट। तो पूरी कहानी का जो ट्विस्ट है या पूरी कहानी का जो क्रस्क है उस पे आ जाते हैं। अगर हम बात करें एब्सिसिक एसिड की, सो एब्सिसिक एसिड में आप क्या देखेंगे कि ये कई सारे इवेंट कराता है, जैसे abscission and dormancy, inhibit seed germination, stimulate closure of stomata, antagonist. आप सोच रहे हो ट्रिक कहाँ है, एक्चुअली वो जो मूवी देखी थी उसमें एक गाना था ऐसा जादू डाला रे, है ना, ऐसे करके। तो यहाँ पे A I S A, A I S A, तो ऐसे करके याद रख सकते हो। Abscission, inhibit seed germination, stimulate closure of stomata, antagonist. अच्छा एक और तरीका है कि ये क्या करता है, ये इसने क्या देखा था लास्ट में कि अब्बा ने गेट बंद कर लिया, तो एब्सिसिक एसिड क्या करता है, एब्सिसिक एसिड क्लोजेस डोर बोले तो स्टोमेटा, डोर बोले तो स्टोमेटा इन स्ट्रेस। जब अब्बा को गुस्सा आ गया तो उन्होंने क्या किया, स्टोमेटा क्लोज कर दिए, मतलब उसने दरवाजे बंद कर दिए, ठीक है। तो एब्सिसिक एसिड के फाइनली रोल को याद कर लो, ए आई एस ए ऐसा है ना, abscission and dormancy, inhibit seed germination, stimulate closure of stomata and act as antagonist of GA। काफी इंपॉर्टेंट लाइन है, जीए जिब्रेलिक एसिड का ही एंटागोनिस्ट की तरह काम करता है। तो बच्चों यहाँ पे हमारे पांचों के पांचों हार्मोन मुझे लगता है हमने करीब करीब, अ, 20 मिनट्स में पूरे के पूरे कंप्लीट कर लिए हैं, राइट। अब हम आते हैं फाइनल पार्ट पे and, uh, that is end of this session. Thank you so much uh, for this session and myself you already know Param and that's already have a meaning, जिसका एक मीनिंग भी है, Pisces, amphibia, reptile, apes and mammals. So this session is end up here और मिलेंगे हम अगले सेशन में। बाय बाय, टेक केयर और अपना ध्यान बहुत अच्छे से रखिएगा और एग्जाम को एकदम फुली एकदम एनर्जेटिक माइंड के साथ दीजिएगा। मिलते हैं अगले सेशन में, बाय बाय, टेक केयर।